हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी Science classes में। और हम लोग ज्योमेट्री पोर्शन कंटिन्यू किए हुए थे। अब ज्योमेट्री पोर्शन में एक और हम अलग टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, बहुत ही interesting topic, similarity of triangle. अब सिमिलरिटी ऑफ Triangle मतलब ऐसे दो फिगर्स उनमें हम क्या-क्या सिमिलर बता सकते हैं, उसको कहते हैं सिमिलरिटी। जैसे कि मान लो हमारे पास ये दो एंड्रॉयड फ़ोन है, अब इसमें आपको क्या-क्या सिमिलरिटी दिख रही है, तो आप कहेंगे सर इसकी जो लेंथ है वो क्या, जैसे इसकी लेंथ है वैसे इसकी भी तो लेंथ दिख रही, सिमिलरली जो इसकी ब्रेथ दिख रही वैसे सर इसकी भी लेंथ ब्रेथ सिमिलर दिख रही। तो यहां से लेकिन ये कह सकते हैं इसकी लेंथ ज्यादा है और इसकी लेंथ कम है, तो कहेंगे कि सर ये कैसे सिमिलरिटी हो गई। लेकिन यहां पे इनके जो साइड का रेशियो है तो वो क्या होगा, वो हमेशा क्या होगा, प्रोपोर्शनल होगा। तो इस तरीके से हम बता सकते हैं कि आपके पास जो दो फिगर हो उनमें क्या-क्या सिमिलरिटी होगी। तो यहां पे हम अब Triangle की बात कर रहे हैं, तो Triangle में क्या-क्या सिमिलरिटी होंगी उन पे बात करेंगे। तो सबसे पहले हम Triangle की जब सिमिलरिटी पढ़ते हैं तो थ्री टाइप से हम सिमिलरिटी प्रूव कर सकते हैं इन Triangle. तो सबसे पहले जो सिमिलरिटी का रूल है Triangle में वो है आपका ए ए। ए ए रूल मतलब इसको हम कहते हैं एंगल एंगल। अब Triangle में क्या होता है, तीन एंगल्स फॉर्म होते हैं। अब उन एंगल के सम के इक्वल जाएंगे तो जब दो एंगल इक्वल हैं तो तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाएगा। तो यहां से हम कह सकते हैं कि सर तीनों एंगल इसके क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो यहीं से एक और नया रूल निकल के आया AAA का। तो ए डबल ए हो गया और ये ट्रिपल, तो ये दोनों सेम ही प्रॉपर्टीज हैं, बस लिखने का अलग-अलग तरीका होता है। तो मान लो कि हमारे पास दो Triangle फॉर्म है ए पी और सी, और इसके सिमिलर एक Triangle हमने ड्रॉ कर लिया पी क्यू आर। अभी ये सिमिलर ड्रॉ तो कर लिया लेकिन ये अभी सिमिलरिटी प्रूव नहीं हुआ, हमें तो सिमिलरिटी प्रूव करनी है कि ये कैसे सिमिलर हो सकते हैं। तो यहां से मान लो कि ये एंगल ए सिमिलर है एंगल पी के और एंगल बी जो है इक्वल है एंगल क्यू के, तो तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाएगा। तो यहां से हम कह सकते हैं एंगल थर्ड एंगल आर के इक्वल हो जाएगा। तो यहां से यदि एंगल्स लिखें तो कैसे लिखेंगे, एंगल बी ए सी इक्वल। अब इक्वल के बाद हम सिमिलरिटी पर रहे हैं, तो सिमिलरिटी का सिंबल क्या होता है, वन। तो हम कह सकते हैं similar angle Q P R, मतलब एंगल ए किसके इक्वल बताया, पी के, तो हम कह सकते हैं एंगल क्यू पी आर ये क्या हो जाएगा, इसके सिमिलर हो जाएगा। सिमिलरली जब हम दूसरे एंगल की बात करेंगे एंगल बी वर्टिसेस पे, तो वो किसके, क्यू के, तो हम यहां से लिख सकते हैं angle A B C is equal to angle P Q R, P Q R. अब थर्ड एंगल कह सकते हैं angle B C A is similar to angle Q R P, Q R P. तो यहां से आपने क्या देखा, जिस भी एंगल में तीनों एंगल्स क्या हो, एक दूसरे Triangle में सिमिलर दिख जाए या फिर इक्वल दिख जाए, तो आप आसानी से उसमें सिमिलरिटी प्रूव कर सकते हैं। तो अब यहां से हम क्या लिख सकते हैं, triangle A B C, A B C is similar to triangle P Q R, P Q R. तो बाय सिमिलरिटी आपने क्या प्रूव कर दिया कि triangle A B C similar किसके है, Triangle पी क्यू आर के। अब दूसरी प्रॉपर्टी की बात करते हैं तो वो हमारी आती है सास। सास यहाँ पे घर वाली सास मत समझ लेना, यहाँ पे इस सास का मतलब है साइड एंगल साइड, यानी दो ऐसे सिमिलर फिगर जिसमें आपको क्या, एक साइड उसके जस्ट जो बगल वाला एंगल है वो और फिर उसके बगल वाली जो साइड यदि सिमिलर दिख जाए तो आप कह सकते हैं वो सिमिलर फिगर होंगे। जैसे कि यदि हमारे पास ये triangle P Q R E F, ये हमारे पास दो फिगर बने हुए हैं, Triangle पी क्यू आर और Triangle डी ई एफ। इसमें जो एंगल क्यू पी आर है वो इक्वल किसके है, एंगल ई डी एफ के। एक एंगल और इसके जो साइड्स हैं मतलब साइड क्यू पी वो प्रोपोर्शनल साइड्स किसके सिमिलर है, ई डी, और दूसरी जो साइड है पी आर वो किसके जो है रेशियो के इक्वल है, डी एफ के। तो यहां से हम लिख सकते हैं कि angle Q P R is similar to angle E D F के। यहां से आपने एंगल तो इक्वल कर दिया, अब जब साइड्स क्या रिमेनिंग बची आपके पास, क्यू पी और आर, ई डी एफ। तो यहां से यदि ट्रायंगल्स लिखें कि यदि यह ट्रायंगल क्या है सिमिलर, तो हम लिख सकते हैं triangle Q P R is similar to triangle E D F. अब यहां से इनके साइड्स का क्या रेशियो क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो यहां से O P is equal to E D similar equal to P R upon D F के। तो यहां से आपने क्या देखा, दो साइड्स का रेशियो क्या है, इक्वल है, और एक एंगल जो है वो दूसरे एंगल्स के इक्वल है। तो ये होता है आपकी साइड एंगल साइड की प्रॉपर्टी। यहां से आप क्या कह सकते हैं, साइड और फिर एंगल साइड, साइड फिर एंगल और फिर साइड। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं साइड एंगल साइड की प्रॉपर्टी से ये जो figure triangle P Q R वो सिमिलर किसके है, Triangle ई डी एफ। अब बात करते हैं तीसरे और लास्ट रूल की, जिसको हम कहते हैं ट्रिपल एस। ट्रिपल एस मतलब साइड साइड साइड। आपके पास ऐसे दो फिगर जिसमें क्या सभी साइड्स क्या हो, उनका रेशियो इक्वल हो। रेशियो की बात की गई है ना कि उनके लेंथ का। तो जब रेशियो क्या होगा, प्रोपोर्शनल होगा, that means वो क्या Triangle सिमिलर होंगे। जैसे कि आपके पास ये Triangle ए बी सी और एक छोटू Triangle आपके पास बना है पी क्यू आर। यदि ये दोनों Triangle क्या है, सिमिलर है बाई ट्रिपल एस प्रॉपर्टी, मतलब इसकी साइड, ये तीनों साइड जो है वो इन छोटू Triangle के साइड्स के डायरेक्टली क्या है, प्रोपोर्शनल है, तो that means ये क्या हो जाएंगे, सिमिलर Triangle हो जाएंगे। अब यदि ये दोनों Triangle सिमिलर हैं तो इनके साइड्स का रेशियो भी क्या होना चाहिए, प्रोपोर्शनल होना चाहिए। तो हम यहां से लिख सकते हैं triangle A B C is similar to triangle P Q R. अब यहां से इनके साइड्स को कैसे, सबसे पहले हम कैसे इनके साइड्स का रेशियो फाइंड करते हैं, तो क्या करिए, ए बी फाइंड करना है तो आप सी को क्या कर लीजिए, हाइड कर लीजिए, तो आपके पास क्या बचेगा, ए बी अपॉन, अब इधर क्या करिए, आर को फाइंड कर, हाइड कर लीजिए, तो यहां क्या बचेगा, पी क्यू, तो मतलब ये क्या, पी क्यू ए अपॉन आ जाएगा, इज इक्वल टू, अब आपको क्या ए हाइड कर लीजिए तो बचेगा क्या, बी सी, तो बी सी अपॉन, अब पी को हाइड कर लीजिए तो क्या बचेगा, क्यू आर इक्वल टू, अब आपके पास क्या बचा, सी और ए, और यहां पे क्या बचा, आर और पी, तो यहां से लिख सकते हैं सी ए अपॉन आर पी। तो यहां से क्या देख रहे हैं, इनके जो साइड्स का जो रेशियो है वो हमेशा क्या आ रहा है, इक्वल आ रहा है। तो that means ये तीनों साइड्स का रेशियो इक्वल आ रहा है, तो ये बाई ट्रिपल एस प्रॉपर्टी से ये Triangle जो है इसके सिमिलर प्रूव हो जाएगा। इससे रिलेटेड बहुत सारे जो है क्वेश्चन बनते हैं, आप अपनी तरफ से भी प्रैक्टिस करिएगा। इससे रिलेटेड आपको कुछ एग्जाम्पल्स से रिलेटेड वीडियो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जिसमें ऑलमोस्ट इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस करवाए जाएंगे। और तभी कोई समस्या आती है तो बेझिझक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Instagram की आईडी का लिंक प्रोवाइड है, आप उस पर अपना क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हैं, उसका तुरंत प्रॉपर सोल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा। यदि सारी चीज़ें समझ में आ रही हों तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर करें, जिससे क्या हो उनको इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।